हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में हम तीन प्रमुख खबरें डिस्कस करने वाले हैं। 50% DA/DR की घोषणा होगी जल्द। देखिए, जो DA/DR आपको 1 जनवरी 2024 से लागू होगा उसकी घोषणा इस बार जल्दी होगी। सबूत के साथ मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। OROP 2 की अगर तीसरी किस्त आपको नहीं मिली है तो आपको क्या करना है और फोर्थ किस्त जो है वो कब मिलेगी, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। देखिए, हो सकता है कि किसी को disability pension मिल रही हो, उसका सर्विस एलिमेंट का जो है वो रिवीजन हो चुका है, एरियर भी मिल चुका है, लेकिन जो डिसेबिलिटी एलिमेंट है ना तो उसका एरियर मिला है और ना ही उसी का आप कह सकते हैं कि देखिए रिवीजन हो पाया है। तो ऐसी कंडीशन में पेंशनर क्या करे वो भी मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। और तीसरी खबर रहेगी disability pension को लेकर। डिसेबिलिटी पर मेडिकल बोर्ड की पावर हुई खत्म। आप देखेंगे लेटर के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं कि देखिए अब आपको जो disability pension है वो किसकी अथॉरिटी में आ गया है। तो ये तीनों ही खबरें बहुत इंपॉर्टेंट हैं जो हम बारी-बारी से अपने इस वीडियो में देखने वाले हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस करें ताकि जो भी जानकारी मैं आप सभी के साथ शेयर करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। शुरुआत करते हैं अपने आज के वीडियो की। जैसा मैंने आपको बताया, आज के वीडियो में तीन प्रमुख टॉपिक हैं। उसमें सबसे पहले हम डिस्कस करने वाले हैं, अगर आपको OROP 2 की तीसरी किस्त नहीं मिली है तो क्या करें। देखिए, सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि आप किस कैटेगरी में आते हैं। आप ओल्ड एज पेंशनर्स हैं, 70 ईयर प्लस हैं, आप फैमिली पेंशनर हैं, तो देखिए आपको एक किस्त में ऑलरेडी मिल चुका होगा। लेकिन अगर आप नॉर्मल पेंशनर हैं तो ऐसी स्थिति में आपको 4 किस्त मिलनी थी और अगर तीसरी किस्त आपको नहीं मिल पाई, क्या वजह रही? एक सबसे बड़ा जो पॉइंट नज़र आ रहा है आजकल, वो ये पॉइंट नज़र आ रहा है कि आपका माइग्रेशन जो है, 2 किस्त आपको मिल चुकी है, उसके बाद आपका माइग्रेशन हुआ और sparsh में उसका जो है ब्यौरा नहीं सबमिट हो पाया। उसकी वजह से जब आप कंप्लेंट डाल रहे हैं तो आपको बोला जा रहा है कि नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट जो है, जो आपका CPPC है, वो यहाँ पर sparsh को दे, उसके बाद देखिए हम आपका जो है यहाँ पर कर सकते हैं। ऐसे ही दो केस मैं आपको आज दिखाने वाला हूँ। दूसरा सबसे बड़ा मुद्दा है कि सर्विस एलिमेंट का रिवीजन हो चुका है लेकिन डिसेबिलिटी एलिमेंट का रिवीजन नहीं हुआ है। देखिए, आपको दोनों ही जो पेंशन है, सर्विस एलिमेंट भी और डिसेबिलिटी एलिमेंट भी, दोनों आपका हिस्सा है disability pension का। दोनों का सेपरेट सेपरेट अगर मैं बात करूं तो रिवीजन होना है और दोनों का एरियर भी आपको मिलना है। तो आप टेबल नंबर 7, टेबल नंबर 93 चेक करें, उसमें देखें कि आपका रिवीजन हुआ है या नहीं हुआ है। कई पेंशनर्स ऐसे थे जिनका disability pension या डिसेबिलिटी एलिमेंट का जो रिवीजन है वो नहीं हो पाया, लेकिन देखिए उनको बाद में उसका एरियर मिला जब उन्होंने कंप्लेंट डाली। आप चाहे पेंशनर हो चाहे फैमिली पेंशनर हो, आपको पता होना चाहिए कि देखिए आपका जो कितना एरियर बनता है। इतना भी नहीं पता तो इतना तो पता होना चाहिए कि देखिए आपका जो रिवीजन है उसके आधार पर जो आपको पेंशन मिल रही है क्या वो सही है या नहीं। फोर्थ किस्त कब मिलेगी? देखिए बहुत सारी वीडियोस चल रही हैं, हमने भी कुछ देखी हैं, शेयर की गई है हमारे साथ भी कि देखिए चौथी किस्त मिल गई है। देखिए मेरे पास कोई ऐसा डाटा अभी तक नहीं है कि किसी pensioner को फोर्थ किस्त जो है मिल गई हो। तो अभी तक डाटा ये है, देखिए 28 फरवरी तक का समय है, उससे पहले आप सभी को मिल जानी चाहिए। जिसको नहीं मिली है देखिए आगे धीरे धीरे आपको मिलने की उम्मीद बन रही है यहाँ पर। अब देखिए मैं आपको आगे चलता हूँ डीए बारे में और disability pension दोनों ही मुद्दों पर हम आगे चर्चा करने वाले हैं। पहले देख लेते हैं कुछ लेटर्स। देखिए यहाँ पर जो लेटर है ये OROP को लेकर है कि देखिए हमें किस्त नहीं मिली है तो हम क्या करें। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, please refer to this office letter number even cited under reference, vide which necessary instructions regarding revision of disability element was issued, but it seems that no action in this regard has been taken so far. However, pension account of the pensioner has been migrated into sparsh. Now the pensioner has again represented to this office vide CPGRAM number डाल रखा है इन्होंने तीन दस तेईस। Therefore, you are requested to look into the matter and forward a due drain statement of pension to the sparsh army one section. देखिए आपको साफ-साफ बताया जा रहा है कि आपका अगर माइग्रेशन हो चुका है और आपको नहीं मिला है तो कंप्लेन डालिए। उस कंप्लेन के बाद में देखिए आपको जो है सीपीपीसी को बोला जाएगा कि आप ड्यू ड्रोन स्टेटमेंट सेंड करें और एनपीसी सेंड करें, नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट। देखिए सिंपल है, उसमें कुछ ऐसी चीज़ नहीं है कि वो लिख के भेज देगा कि देखिए उनका माइग्रेशन हुआ और हमने जो है इनका रिवीजन नहीं किया, इनको एरियर नहीं दिया है, तो आपको इस पर से वो एरियर आपके खाते में क्रेडिट हो जाएगा। एक दूसरा लेटर आप देखते हैं, यहाँ पर देखिए circular 568 भी है और डिसेबिलिटी एलिमेंट भी है। देखिए डिसेबिलिटी एलिमेंट आप देख सकते हैं, element was not taken into consideration in pension. यहाँ पर बता रहे हैं कि गलती हमसे हो गई कि हमने इनका डिसेबिलिटी एलिमेंट जो है वो मिस कर दिया, ओनली सर्विस एलिमेंट इनको दिया और उसके आधार पर देखिए इनका एरियर भी बनता है। और यहाँ पर देखिए इन्होंने सारी चीज़ें बिल्कुल क्लियर की हैं। The same has already been inform to you, हमने आपको लेटर दिया है, एनपीसी दे रहे हैं आपको कि देखिए इनको नहीं दिया गया है और जो इनका एरियर है is pending as arrear to be paid. देखिए इनका हालांकि सात लाख छत्तीस हज़ार रुपये है, वो इनका देखिए 568 और डिसेबिलिटी एलिमेंट जो इनका मिस हो गया था काफ़ी पुराना, ये सारी चीज़ें देखिए उनको मिलाकर मिल रहा है। लेकिन बात यह है कि जब तक आप जागोगे नहीं, आप ग्रीवेंस डालोगे नहीं, तो आपको यहाँ पर कोई समाधान नहीं मिलने वाला है। अब बात कर लेते हैं 50% DA/DR जो 1 जनवरी 2024 से होना तय है। देखिए उसकी घोषणा इस बार जल्दी होगी। उसके पीछे का कारण क्या है? देखिए उसके पीछे का कारण है कि देखिए 2024 के अप्रैल मई में आपको चुनाव देखने को मिलेंगे। ऐसी स्थिति में उससे पहले सरकार जो है DA/DR की घोषणा करने वाली है। देखिए 2019 आप देख सकते हैं जब लास्ट टाइम चुनाव हुए थे लोकसभा के, उस टाइम 27 फरवरी 2019 को ही मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की तरफ से जो grant of dearness allowance to central government employees जो है वो जारी कर दिया था। यानी फरवरी के महीने में ही, कहीं जाके मार्च लास्ट या अप्रैल में नॉर्मली घोषणा होती है, लेकिन इस बार जो है आपका फरवरी लास्ट तक आपको ये घोषणा होती दिख जाएगी, क्योंकि उसके बाद में देखिए चुनाव का पूरा माहौल होगा और कई चरणों में चुनाव होने हैं, उससे पहले उस चीज़ों को रोक दिया जाता है जो भी फाइनेंशियल होते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं फरवरी के महीने में होती दिखाई देंगी और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट सभी पेंशनर्स के लिए और सर्विस पेंशनर्स के लिए होने वाला है। अब बात कर लेते हैं disability pension के ऊपर। 27 दिसंबर 2023 को डिपार्टमेंट ऑफ एक्स सर्विसमैन वेलफेयर की तरफ से ये लेटर जारी किया गया था, rounding off and broad banding of disability for the purpose of compounding disability element. तो यहां पर देखिए जो सेकंड पॉइंट है वहां पर मैं आपको बता देना चाहता हूं, यहां पर कुछ चीजें बिल्कुल साफ-साफ लिखी गई हैं। इन्होंने बताया था जो फोर्थ पॉइंट है, medical boards will indicate actual assessment of disability. देखिए अगर किसी का 12% है, 13% है, तो मेडिकल बोर्ड के पावर जो है अभी केवल इतनी है, वो केवल परसेंटेज लिख के देगा कि कितने परसेंटेज डिसेबिलिटी है जो उसके हाथ में जीएमओ है। वो जीएमओ को खोलते हैं और देखते हैं भैया इसमें 5%, इसमें 2%, इसमें 1%, तो टोटल 8% डिसेबिलिटी वो आपको लिख के देंगे। वो आपका जो है ओनली परसेंटेज लिख के देंगे, जो ब्रॉड बैंडिंग का काम है वो उनके हाथ में नहीं है। Will not carry any broad banding of broad banding at their level. Any required rounding off और ब्रॉड बैंडिंग जो है will be done by PSA, pension strengthening authority, यानी pcda sparsh उनके हाथ में है कि वो उसको ब्रॉड बैंडिंग रूप में बनाएंगे। आरएमबी का केवल काम इतना है, डॉक्टर्स का केवल काम इतना है, मेडिकल बोर्ड जो है उसका काम इतना है कि वो आपकी असेसमेंट जो बैठ रही है एज पर जीएमओ 2023 उसको लिखेंगे, और ये जो उनकी पावर थी वो बस केवल यहीं पर रोक दी गई है। उसके बाद में अगर कोई भी ब्रॉड बैंडिंग करनी है, आपको टोटल देना है परसेंटेज, तो देखिए वो पीएसए का काम है। और ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो आप सभी को सोचनी और समझनी चाहिए। ये थी आज की प्रमुख खबरें। अगर जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।